नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। हमारे hitech technical expert Rao ji YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि हम जो भी चैनल पर वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बत्तीस slot single phase all type motor winding diagram. जी हाँ दोस्तों, बत्तीस slot की जो भी मोटरें होती हैं सिंगल फेस में, ये सिंगल फेस का वाइंडिंग डायग्राम है। बत्तीस slot में जो भी मोटर है सिंगल फेस की, चाहे कितने भी hp की हो, कितने भी RPM में हो। तो दोस्तों यहाँ पे बत्तीस slot की मैंने डायग्राम यहाँ पे बनाई है मोटर की, ठीक है। तो इसमें बत्तीस slot हैं। जो बत्तीस slot की वाइंडिंग होती है उसके अंदर दोस्तों रनिंग में पिच होती है एक से चार, दूसरी कॉइल की होती है एक से छः, तीसरी कॉइल की होती है एक से आठ, ठीक है दोस्तों। तो रनिंग के अंदर चार सेट यहाँ पे डाले जाते हैं, चार सेट रनिंग में डाले जाते हैं तीन तीन कॉइलों के, ठीक है दोस्तों। और स्टार्टिंग में चार सेट डाले जाते हैं दो दो कॉइलों के। तो स्टार्टिंग की पिच है एक से छः, एक से आठ, ठीक है। तो सबसे पहले हम रनिंग कॉइल इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले इसमें रनिंग का पिच हमें बनाना होगा। तो रनिंग का पिच है एक से चार, एक से छः, एक से आठ। तो एक से चार सबसे पहले हम बना लेते हैं क्योंकि एक से चार की सबसे छोटी कॉइल होती है। देखिए कहीं से भी हम स्टार्ट करते हैं तो हम नीचे की साइड से ही हमेशा की तरह स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक लिख देता हूँ, यहाँ पे मैंने एक लिख दिया है। अब आप इस साइड भी चल सकते हो, इस साइड भी चल सकते हो, मैं इस साइड चलूँगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं गिनना नोट करूँगा, मैं नोट करूँगा एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे ख़त्म हुआ, तो ये पिच बन गया है एक से चार, यानी कि दो slot बीच में छोड़ दिए हैं, ठीक है। ये एक से चार पिच बन गया है। अब दूसरा था, दूसरी कॉइल का पिच था एक से छः, तो इसके ऊपर का एक से छः बन जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अगला था एक से आठ, तो इसके ऊपर का एक से आठ बन जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन कॉइलों का, यानी कि एक सेट का, रनिंग के एक सेट का मैंने पिच यहाँ पे बना दिए हैं। अब इसको कॉइल इसमें कैसे इंस्टॉल होती हैं वो देखिए।
तो रनिंग की हम पहली कॉइल इंस्टॉल करते हैं तो उसका डायग्राम मैं यहाँ पे बताता हूँ। देखिए, हम इनर तार हमेशा ही लेफ़्ट साइड रखते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहले सबसे छोटी जो कॉइल होती है वो एक से चार में इंस्टॉल होती है। तार इस तरह से कॉइल के अंदर घूमता है, फिर आउटर राइट साइड निकल जाता है कॉइल का। फिर जो इससे बड़ी कॉइल होती है वो इस तरह से घूमती है एक से छः में, फिर इससे बड़ी एक से आठ में। तो इस तरह से तीन कॉइल हमारी इंस्टॉल हो जाती हैं और दो तार निकल आते हैं, एक इन है एक आउट है। इन पहला तार होता है, आउटर दूसरा तार होता है, ठीक है। यह आउटर को आप अंदर वाला भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से एक से चार, एक से छः, एक से आठ में हमने कॉइल इंस्टॉल की। अब आगे बढ़ते हैं। आप इस साइड भी कॉइल अगली डाल सकते हो, लेकिन हमारा चलने का जो तरीका है वो इस साइड है, तो हम इस साइड मोटर इसको घुमा लेते हैं। तो इसी तरह से आपको कॉइल डालनी है। जैसे मैंने डायग्राम घुमा रहा हूँ इसी तरह आपको मोटर घुमानी है, ठीक है। अब देखिए, आपको फिर से पिच बनानी पड़ेगी, फिर से उसी हिसाब से आपको पिच बनानी पड़ेगी। तो देखिए, आपको जो लास्ट का देख रहे हैं इस slot में तो कॉइल डल गई है, जो लास्ट का देख रहे हैं इसको आप आपको उल्टा चलना होगा। यहाँ पे देखिए आठ चार छः आठ हैं, तो आपको उल्टा चलना है छः आठ छः चार, ठीक है, उल्टा चलना है इस साइड। तो आप यहाँ पे आठ लिख दीजिए, छः चार, ठीक है दोस्तों, आठ छः चार, ठीक है। अब इसके बाद आठ छः चार के बाद दो slot छोड़े थे हमने खाली, तो दो slot आप भी छोड़ दीजिए। ये दो slot हम छोड़ देते हैं। इससे अगला फिर इसमें एक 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 इसी तरह से। तो अब ध्यान से देखिए, एक से चार, एक से छः, एक से आठ, बिल्कुल इसी तरह से हैं जिस तरह से हमने यहाँ पे इंस्टॉल किए थे कॉइल का डायग्राम बनाया है, बिल्कुल इसी तरह से है। तो आप पीछे से इसलिए स्टार्ट आपको करना है ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि हम कहाँ से स्टार्ट करें। अगर आप पीछे से स्टार्ट करते हैं तो आपका कन्फ्यूजन जो है वो नहीं रहेगा, ठीक है। तो उसी तरह से इनर तार लेफ्ट साइड एक से चार में पहली कॉइल, एक से छः में दूसरी कॉइल, एक से आठ में तीसरी कॉइल और एक तार इनर एक तार आउटर बाहर निकल गया है। ठीक है, तो हम इसी तरफ चलेंगे फिर से। ठीक है, तो आपको यहाँ पे नोट कर लेने हैं तीन slot, या तो आप खाली छोड़ दो या आप लिख लो आठ छः चार। ठीक है, अब दो slot छोड़ो, ये छोड़े आप एक, एक से चार, एक दो तीन चार, एक से छः, इससे अगला एक से छः हो गया, फिर एक से आठ हो गया। ठीक है, तो ये बिल्कुल सिंपल है। फिर इनर तार लेफ्ट साइड, सबसे छोटी कॉइल एक से चार में तार लेफ्ट से राइट की ओर, फिर राइट से लेफ्ट की ओर चलना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यह आउटर तार है। तो जो तार चलता है वो इस तरह से चलना चाहिए, इस तरह से चलेगा। ठीक है, इस, इस साइड से चला और ऐसे ऐसे निकल गया। ठीक है दोस्तों, तो ये बिल्कुल तीर की तरह चल रहा है, ध्यान से देखिए। तो इस तरह से इस तरफ से हमने तीर मारा और इस तरह से घूमता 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 यहाँ पे निकल गया है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक ही तरफ चलना चाहिए तीर, ये नहीं कि आपने इस कॉइल में इस तरफ से डाल दिया, इस तरफ से आपने तीर चला दिया और यहाँ पे आके तीर आपने अगले कॉइल से ऐसे ऐसे करके वापस घुमा दिया, तो ये उल्टा हो जाएगा। एक ही तरफ चलना चाहिए। ठीक है, ये आपको देखना है, ये महत्वपूर्ण चीज़ है। देखिए तीन कॉइलें हमने इंस्टॉल यहाँ पे कर दी हैं। अब अगली लास्ट आखिरी कॉइल हम का डायग्राम हम यहाँ पे बना देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आठ, छः और चार, फिर दो स्कीप और उसके बाद एक, एक, एक। ठीक है, तो एक से दो छोड़ के एक, दो छोड़ के चार, फिर एक से छः, फिर एक से आठ। आप यहाँ पे देखिए इनर तार एक से चार में पहली कॉइल छोटी, फिर एक से छः में उससे बड़ी, फिर एक से आठ में सबसे बड़ी।
तो देखिए दोस्तों, हमने रनिंग कॉइल इंस्टॉल कर दी हैं। अब बारी आती है स्टार्टिंग कॉइलों की। तो देखिए हम पहले की तरफ इस मोटर को सुलटा कर लेते हैं, मोटर के डायग्राम को सीधा कर लेते हैं जैसे कि पहले था। ठीक है दोस्तों, तो मैं कलर से आपको समझा रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे गुलाबी कलर का यहाँ पे यूज किया है रनिंग कॉइल में। तो देखिए सभी कॉइल इसी प्रकार घूमनी चाहिए, इसी प्रकार सभी सेटों में कॉइल इसी प्रकार रहनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद बारी आती है स्टार्टिंग की। देखिए खाली टोटल स्लॉट बचे हैं, हर कॉइलों हर सेट के बीच में दो दो स्लॉट हैं, टोटल आठ स्लॉट बचे हैं बिल्कुल खाली जो कि हैं। अब हमारी स्टार्टिंग की पिच है एक से छः और एक से आठ। अब हम कलर यहाँ पे चेंज कर लेते हैं, तो हम ब्लैक कलर का यहाँ पे यूज करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो यहीं से हम स्टार्ट करेंगे। देखिए स्टार्टिंग का पिच है एक से छः, एक से आठ। तो आप मोटर को इस तरफ घुमा लीजिए, जैसे मैं डायग्राम को घुमा रहा हूँ। तो ये हमने सेट पहले इंस्टॉल किया था, ये पहला सेट था, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा। ठीक है, तो पहला हम यहाँ से इंस्टॉल अब करेंगे। तो अब ध्यान से देखिए, सबसे पहले हमको पिच बनानी है। तो एक से छः कैसे बनाएं? तो एक से छः बनाने से पहले हमको देखना है कि यहाँ पे भरे हुए कितने स्लॉट हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः स्लॉट बिल्कुल जो कि भरे हुए हैं। तो इनको छो इनको जब हम बीच में छोड़ेंगे, छः सेटों को, सॉरी छः स्लॉटों को हम बीच में छोड़ेंगे भरे हुए को, तो पिच बनेगा एक से आठ। ठीक है, यहाँ पे देखिए एक लिख देता हूँ। अब यहाँ से गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो एक से आठ तो ये हमारा बन गया है जो कि खाली स्लॉट का है। अब जो भरे हुए इससे जो नीचे का का स्लॉट है, नीचे के जो स्लॉट हैं लेफ्ट और राइट में, एक तो ये हो गया और इस साइड का एक ये हो गया। तो अब जब हम इनको गिनेंगे, यहाँ से गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो ये एक से छः हो जाएंगे। ठीक है, तो इसमें होगा ऐसा, ऐसा होगा कि जो रनिंग की जो कॉइलें थी, सबसे छोटी वाली जो कॉइलें थी, ये वाली और ये वाली, इसके ऊपर ही स्टार्टिंग की छोटी वाली कॉइल आएगी। ये चीज़ आपको देखनी है, ठीक है। और फिर जो खाली SLOT है, जो एक से आठ हमने बनाया है, उसमें उसकी बड़ी वाली कॉइल आएगी स्टार्टिंग की। तो दो ही कॉइल है सेट में, रनिंग में तीन तीन थी, स्टार्टिंग में दो हैं, दो दो हैं, ठीक है, सभी सेटों में। तो चार सेट इसके भी इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आपको पिच बनानी है। सबसे पहले एक से आठ बनाना है, उल्टा पिच बनाना है, ठीक है। एक से आठ बना लो और फिर उसके नीचे का एक से छः हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे मैं इनर तार रख देता हूँ जो कि स्टार्टिंग का है। अब देखिए मैं यहीं से गुजारूंगा तार को, देखिए जहाँ से गुजार रहे हैं वहाँ से गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे छः है और एक से छः में हम निकाल देंगे। और फिर खाली SLOT बिल्कुल खाली है जो कि एक से आठ वाला, उससे हम गुजार देंगे, कॉयल को निकाल देंगे, ठीक है। तो इसमें भी कॉयल इसी तरह से चलेगी। तो एक कॉयल इस तरह से इंस्टॉल हो जाएगी। फिर इसको घुमा लेंगे हम मोटर को, जैसे डायग्राम में घुमा रहा हूँ। फिर उसी तरह से जो छोटी वाली कॉयल थी, एक लेफ़्ट के सेट की, एक राइट के सेट की रनिंग की, और उससे सबसे पहले खाली SLOT में हम एक से आठ बनाएंगे, इन सभी को छोड़ के, इन छः को छोड़ के। तो यहाँ पे बन जाता है एक से आठ और इससे नीचे वाले में बन जाएगा जो कि छोटी वाली कॉइल थी रनिंग की, एक लेफ़्ट साइड और एक राइट साइड वाले सेट में, तो इसमें एक से छः बन जाएगा। अब ये इनर तार दोस्तों, और गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये निकल गई हमारी पहली कॉइल और इसके बाद खाली SLOT, ये दूसरी कॉइल, आउटर तार। तो दो सेट इस तरह से इंस्टॉल हो गए। अब फिर चलते, अब फिर घुमाते हैं इसको। तो मोटर भी इसी तरह से आपको घुमानी है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे भरे हुए छः SLOT छोड़ने हैं, एक से आठ पिच बनाना है, उससे नीचे एक से छः पिच बनाना है। एक से आठ यहाँ पे बन रहा है, एक से छः यहाँ पे बन जाएगा। और यहाँ पे इनर तार, ठीक है, पहले एक से छः में, फिर एक से आठ में। ठीक है दोस्तों, तो देखा आपने तीन सेट स्टार्टिंग के भी इंस्टॉल कर दिए हैं। अब आखिरी लास्ट एंड फाइनल हम इंस्टॉल करेंगे। तो उसी तरह से दो स्लॉट बिल्कुल खाली बचे हैं और आप देखेंगे इनके बीचों बीच छः रनिंग की कॉयलें हैं, छः स्लॉट भरे हुए हैं। इनको हम छोड़ेंगे तो पिच बनेगा एक से आठ, फिर इससे नीचे वाला एक से छः। ठीक है, अब यहाँ पे इनर तार स्टार्टिंग का एक से छः में छोटी कॉयल, एक से आठ में बड़ी कॉयल और यह आउटर तार। तो इस तरह से हमारे सभी सेट इंस्टॉल हो गए हैं। चार रनिंग के जो कि तीन तीन कॉयलों से बने हैं और चार स्टार्टिंग के जो कि दो दो कॉयलों से मिलकर बने हैं। इस तरह से हमने इंस्टॉल यहाँ पे कर दिया है दोस्तों सभी को। तो जो ये डायग्राम मैंने दिया है यही चलेगा। बत्तीस स्लॉट की जितनी भी सिंगल फेस की मोटर है सभी में यही चलेगा। तो इसी तरह से वाइंडिंग होगी। अब बात कनेक्शन की करते हैं तो कनेक्शन इसके एक से तीन में होंगे, बिल्कुल जैसे चक्की मोटर में करने हैं। देखिए अंदर के कनेक्शन तो आमने सामने आप कर सकते हैं, एक से तीन बोल सकते हैं। तो देखिए मैं बता देता हूँ। देखिए एक से तीन में आप कहीं से भी एक तार ले लीजिए, चाहे रनिंग का हो या स्टार्टिंग का हो। मैं दूसरे पेज में आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो ऐसे होंगे जैसे इस तार को आप पकड़ोगे, एक दो तीन, एक से तीन, ठीक है, इन दोनों के हो गए। फिर ये तार बचा, फिर एक दो तीन, इस तरह से। तो मैं अलग पेज में आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, यहीं पे समझा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, कनेक्शंस की बात करें तो starting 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 starting, one two three four, ठीक है, दो दो तार हैं।
ठीक है, कहीं से भी कोई भी तार ले लीजिए, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, कोई सा भी यहाँ से ही ले लेते हैं, पहला ही ले लेते हैं, या पहले को आप स्किप भी कर सकते हो। तो पहले को जोड़ना चाहे तो जोड़ दो, इस साइड भी जोड़ दो, इस साइड भी जोड़ दो, चलेगा। तो इस साइड जोड़ते हैं, एक एक दो तीन, ठीक है, ये ये कनेक्ट हो गया, ये दोनों साइड कनेक्ट हो गए हैं। अब इसका ये वाला बचा है तो इस ये इसमें जुड़ेगा, एक दो तीन, ठीक है। अब ये वाला है, ठीक है, ये बच गया है तो ये इससे कनेक्ट कर सकते हो, इस वाले से कनेक्ट कर सकते हो, या इसका ही बच रहा है तो इससे भी आप कनेक्ट कर सकते हो। तो इस साइड चल रहे थे तो इसका ही कनेक्ट करेंगे, एक दो तीन, ये दो तार बच गए हैं, प्लस बोल सकते हो, माइनस बोल सकते हो। तो स्टार्टिंग के कनेक्शन हमने कर दिए हैं, ठीक है, ये स्टार्टिंग कनेक्शन हमने कर दिए हैं दोस्तों। अब रनिंग के जो कनेक्शन करेंगे दोस्तों, तो स्टार्टिंग के कनेक्शन मैंने कर दिए हैं, तो इसी तरह से होंगे। और अगर बहुत सी मोटरों के अंदर रनिंग के कनेक्शन भी इसी तरह से होते हैं, बट कई मोटर ऐसी होती हैं RPM के हिसाब से आपको कनेक्शन देने पड़ते हैं। तो उसके ऊपर मैं अलग से एक डायग्राम बनाऊंगा, इसके ऊपर इसके 1440 RPM में कैसे कनेक्शन देने हैं और 2800 में कैसे देने हैं, तो इस पे मैं स्पेशल एक वीडियो बना देता हूं, ठीक है। तो स्टार्टिंग के कनेक्शन तो मैंने बता दी, स्टार्टिंग के कनेक्शन तो इसी तरह से होंगे, और रनिंग के कनेक्शन कैसे होंगे वो RPM पे डिपेंड करता है, ठीक है। 1440 और 2800 दोनों के अलग-अलग RPM में अलग-अलग कनेक्शन होते हैं, तो उसके ऊपर मैं अगला वीडियो बना दूंगा, ठीक है। एक दो दिन में आपको वीडियो मिल जाएगा दोस्तों। तो ये मैंने आज की वीडियो में आपको बताया कि 32 slot की सिंगल फेस मोटर के वाइंडिंग का डायग्राम, तो इस तरह से रिवाइंड होती है हमारी मोटर, और कनेक्शन 1 से 3 में होते हैं, ठीक है। बाकी 1440 2800 RPM में देखिए, मैं कनेक्शन तो इसके 1440 के बता दूंगा, लेकिन फिर 2800 में पूछेंगे, मुझे काफ़ी कमेंट मिलेंगी, तो उसमें 2800 अलग-अलग तरह के, तो मैं इस पर स्पेशल एक वीडियो बनाऊंगा 2800 RPM में क्या होंगे कनेक्शन और 1400 में क्या होंगे, ठीक है। अगर वीडियो दोस्तों अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि सबको इसका फ़ायदा हो सके।
और किस किस चीज़ पे अगर आपके सामने कोई समस्या है वाइंडिंग करने में तो मुझे बताइए कि आपको 24 slot, 18 slot या और भी तरह के, कई तरह के slot के मोटर आते हैं, बहुत सारे slot के मोटर आते हैं। तो जितने भी hp का मोटर हो, जितने भी slot का हो, तो वाइंडिंग वाइंडिंग डायग्राम मैं बता दूंगा, बना के वीडियो भेज दूंगा यूट्यूब पे। तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट चाहिए कि आपको क्या देखना आप पसंद करते हैं, किस चीज़ पे आपको कन्फ्यूजन हो रही है, क्या आप चाहते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। तो कनेक्शन डायग्राम और वाइंडिंग डायग्राम की वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा निरंतर लगातार इस पर। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।